दोस्तों नमस्कार, Pragya Pravah यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। हमने निबंध की श्रृंखला शुरू की है जो कि PCS परीक्षा, IAS परीक्षा और अभी होने वाली BEO और समीक्षा अधिकारी की परीक्षाओं में उपयोगी है। पहले, पहली श्रृंखला में हमने साहित्य और समाज पर चर्चा की और आज जो दूसरा निबंध है जो सबसे ज़्यादा पूछा जाने वाला है वह है नारी सशक्तिकरण, महिला सशक्तिकरण पर। हमने आपसे निबंध के स्वरूप के संदर्भ में बताया था, बात की थी कि निबंध वस्तुतः एक बंधी बंधाई रूपरेखा होती है। हम लोग गणित के प्रश्नों में अपने विद्यार्थी जीवन में बचपन में पढ़ा करते थे कि एक बकरी खूंटे से बांध दी गई है और वह उसका चक्कर लगा रही है। ठीक इसी प्रकार से निबंध के संदर्भ में हमें भी खूंटे से बंधे रहना है और जो उसकी पृष्ठभूमि है, जो उसकी विषय वस्तु है, उसी के, उसी के इर्द गिर्द चक्कर लगाना है, कहीं उससे बाहर नहीं होना है। आज हमारा जो टॉपिक है वह है महिला सशक्तिकरण, वोमेन एम्पावरमेंट। तो इस टॉपिक पर हमें किन किन बिंदुओं पर ध्यान देना है, किस प्रकार से अपने आप को बांधना है, किन किन डायमेंशंस में हमें विचार करना है। सबसे पहले महिला सशक्तिकरण की प्रस्तावना में आप किसी पंक्ति से शुरू कर सकते हैं, किसी कविता से शुरू कर सकते हैं। अभी हम इस पर बात करेंगे। उसके पश्चात महिला सशक्तिकरण का अर्थ क्या है इसको हम बताएंगे। महिला सशक्तिकरण के अर्थ की और अभिप्राय की विवेचना करने के पश्चात हम लोग इस पर आएंगे कि महिला सशक्तिकरण के क्षेत्र कौन-कौन से हैं। What are the areas of women empowerment, किन किन एरियाज में उन्हें सशक्त किया जाना चाहिए, इस पर बात होगी। उसके पश्चात सशक्तिकरण के लिए केवल बात ही नहीं, काम क्या किया जा रहा है, अभी तक किस किस प्रकार से काम किए गए, इस पर चर्चा होगी। इसके संदर्भ में जो योजनाएं चलाई जा रही हैं, जो आयोग बनाए गए हैं, जो संस्थाएं हैं, उस पर चर्चा होगी। फिर इनका संक्षेप में मूल्यांकन और उसके पश्चात एक आशावादी निष्कर्ष के साथ हम अपने इस निबंध का समापन करेंगे। हमें यह भी देखना है कि यह केवल एक समाजशास्त्र का प्रश्न नहीं है, यह राजनीति शास्त्र का प्रश्न नहीं है, बल्कि एक निबंध है। तो निबंध होने के कारण हमें अपने निबंध को कविताओं के द्वारा, कथन के द्वारा, उद्धरणों के द्वारा भी पुष्ट करना है। तो इन चीज़ों को ध्यान में रखते हुए हम अपने निबंध की प्रवाह को आगे बढ़ाएंगे। हमने पहले ही चर्चा की थी कि प्रस्तुतीकरण, तथ्य और style, presentation, supporting facts and style are the three basic needs of essays. I have to go through by these tools. अब हम आते हैं महिला सशक्तिकरण पर।
शुरुआत प्रस्तावना किसी कविता से करते हैं। राष्ट्रीय महिला आयोग की अध्यक्षा रही हैं गिरिजा व्यास। वो कहीं पर भी जाती थीं तो सबसे पहले एक बहुत अच्छी पंक्ति बोला करती थीं, हम भी उसी को बोलते हैं कि चले थे चले थे हम भी तुम्हारे साथ कदम से कदम मिलाकर, चले थे हम भी तुम्हारे साथ कदम से कदम मिलाकर, न जाने क्यों हम आज भी वहीं खड़े हैं, न जाने क्यों हम आज भी वहीं खड़े हैं। तो यह विकास यात्रा की बात करती है पुरुष और महिला की। महिला और पुरुष दोनों ही सृष्टि के उद्भव के साथ ही साथ साथ चले थे, किंतु पुरुष आगे निकल गया और महिला पीछे चली गई, या वो तो ये कहती हैं कि हम आज भी वहीं खड़े हैं, अर्थात हमारा जो हमारी यात्रा है वह यात्रा अपने गंतव्य तक नहीं पहुंच पाई। क्यों नहीं पहुंच पाई? क्योंकि भिन्न भिन्न क्षेत्रों में हमारी कमजोरी है, हम भिन्न भिन्न क्षेत्रों में हमको अशक्त बना दिया गया है, भिन्न भिन्न क्षेत्रों में हम वीक हैं, इस कारण से हम अपनी उस यात्रा पर आगे नहीं बढ़ पाए। तो यह जो पंक्ति है यह वस्तुतः महिला सशक्तिकरण के संपूर्ण स्वरूप की एक झांकी है। यह बता देती है कि महिला कमज़ोर है, किन किन क्षेत्रों में कमज़ोर है और उसकी कमजोरी के क्या कारण है। What are the reasons of that woman is not empowered. तो उसके क्षेत्र कौन कौन से हैं? इस, इस संदर्भ में अमर्त्य सेन, नोबेल पुरस्कार विजेता, उन्होंने इसके सात क्षेत्र बताए हैं कि इन सात क्षेत्रों के कारण ये सेवन डायमेंशंस हैं, there are seven areas by which women is not empowered. तो वो सात क्षेत्र कौन है? पहला उन्होंने बताया मृत्यु संख्या। मृत्यु संख्या यह बताती है कि तमाम ऐसे देश हैं जहां पर महिलाओं की मृत्यु दर पुरुषों की अपेक्षा अधिक है। उसके भिन्न भिन्न कारण हो सकते हैं, स्वास्थ्य से संबंधित कारण हो सकते हैं, प्रजनन से संबंधित कारण हो सकते हैं, प्रजनन असुरक्षा हो सकती है, चिकित्सीय सुविधाओं की पहुंच ना होना हो सकती है, कुपोषण हो सकता है, ये भिन्न भिन्न एरियाज हैं। तो पहला यह हो गया। दूसरा है लिंगानुपात। लिंगानुपात के क्षेत्र में देखें, सेक्स रेशियो के क्षेत्र में देखें तो लिंगानुपात लगातार कम होता जा रहा है।
जो पुरुष लिंगानुपात है, जो पुरुषों की संख्या है, लिंगानुपात का अभिप्राय होता है जनसंख्या में पुरुषों और महिलाओं की संख्या का अनुपात। तो जो महिलाओं की संख्या है वह कम है। हम भारत के लिंगानुपात के संदर्भ में चर्चा करें तो यह लगभग 950 से ऊपर नहीं बढ़ पाया है, कभी 930, कभी 927, कभी 933, कभी 943 रहा है। और सबसे अधिक चिंताजनक बात यह है कि जो बालिकाओं का लिंगानुपात है, जो शिशु लिंगानुपात है, वह और ख़राब हो रहा है, 919 हो गया है और यह निश्चित रूप से चिंता की बात है। उसके पश्चात अगला है आधारभूत सुविधाओं का अभाव। आधारभूत सुविधाओं का अभिप्राय यह है, आप आर्टिकल 21 में जाएं तो जीवित रहने के लिए, जो गरिमापूर्ण जीवन के लिए सबसे सर्वाधिक आवश्यक चीज़ें होती हैं, जैसे रोटी, कपड़ा, मकान, शिक्षा इत्यादि इत्यादि के क्षेत्र में महिला और पुरुष भेदभाव का शिकार है। चाहे वह शिक्षा के क्षेत्र में हो, शिक्षा के क्षेत्र में जाएं, रोजगार के क्षेत्र में जाएं, ये ऐसे क्षेत्र हैं जहां पर उनके पास आधारभूत सुविधाओं की कमी है। फिर अवसरों की उपलब्धता यह उसी से संबंधित है। अगर आपके पास आधारभूत सुविधाएं नहीं हैं तो फिर यह दुष्चक्र शुरू हो जाता है, साइकिल शुरू हो जाती है। अवसरों की उपलब्धता, अवसर, हम कहते हैं अरे यह तो महिला महिला होने के कारण ये ठीक नहीं है, पुलिस सेवा है, महिला होने के कारण यह ठीक नहीं है, अरे महिला है तो रात में कैसे काम कर पाएगी। तो महिला होना ही अवसरों की कमी उत्पन्न कर देता है, अवसरों की सीमा रेखा बांध देता है, लिमिट्स क्रिएट कर देता है। और कोई कारण नहीं, योग्यता नहीं कारण है। कारण है कि because she is lady, because she is women, that's why she is not able for that area. तो यह जो अवसरों की उपलब्धता है, यह बहुत बड़ा कारण है महिला सशक्ति, महिला के सशक्त ना होने का, महिला के कमज़ोर होने का। अब जब अवसरों की उपलब्धता नहीं होगी तो फिर क्या होगा? यह भी इसी से कोरिलेट है, व्यावसायिक असमानता। भिन्न भिन्न क्षेत्रों में कहा जाता है पिंक कॉलर बिजनेस, महिला है तो नर्स हो जाए, महिला है तो डॉक्टर हो जाए, महिला है तो अध्यापिका हो जाए, बस उसके लिए भिन्न भिन्न क्षेत्र सीमित कर दिए हैं। यही नहीं, तमाम क्षेत्रों में जो मजदूरी है, जो उन्हें पारिश्रमिक दिया जाना चाहिए, उस पर भी उस पर भी असमानता है। हमारे नीति निर्देशक तत्वों में, डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स में इस बात को निर्धारित किया गया है कि समान कार्य के लिए समान वेतन होना चाहिए, लेकिन यह नहीं है। तो यह क्षेत्र है। उसके बाद फिर है स्वामित्व, ओनरशिप। आप देखें कि महिलाएं गृह लक्ष्मी होकर के भी उनके पास लक्ष्मी नहीं है।
यह कितना बड़ा कॉन्ट्राडिक्टरी स्टेटमेंट है। आप गृह लक्ष्मी हो लेकिन आपके पास लक्ष्मी नहीं, आपके पास स्वामित्व तो नहीं है। इसके लिए भी ढेर सारे कोशिशें की जा रही हैं, हम आगे चर्चा करेंगे। उसके बाद घरेलू कार्य में, घरेलू कार्य में निश्चित कर दिया गया है कि यह काम महिला का है। रोटी बनाना, कपड़ा धुलना या जितने भी प्रकार के सारे के सारे काम हैं वह महिलाओं से संबंधित हैं। वहाँ पर जो डिवीज़न है वह डिवीज़न भी, division of work is basis of sex, basic in the basis of basics of gender, in the not basis of quality. तो यह सात क्षेत्र अमर्त्य सेन द्वारा बताए गए हैं। ये बहुत ही महत्वपूर्ण क्षेत्र हैं जिन्हें आपको अपने दिमाग में अच्छी तरह से धारित कर देना चाहिए, अच्छी तरह से बैठा लेना चाहिए, न केवल निबंध की दृष्टि से बल्कि अगर आपका जो फर्स्ट पेपर है जीएस का, उसके लिए भी उपादेय है और साक्षात्कार में भी अगर आप महिला अभ्यर्थी हैं तो निश्चित रूप से यह प्रश्न आपसे पूछा जाता है कि महिला कमजोरी या महिला अशक्ति या महिला एम्पावरमेंट क्यों नहीं है। तो यह अमर्त्य सेन ने बहुत ही अच्छा क्राइटेरिया बता दिया है, सेवन क्राइटेरिया हैं, इनको आप अपने दिमाग में बैठा लीजिए। उसके पश्चात है इसी संदर्भ में एक कहा जाता है कि वस्तुतः जीवन चक्र, जो महिलाओं का जीवन चक्र है, उसी जीवन चक्र में कमजोरी के सारे पहलू निहित हैं। आप देखें कि किस प्रकार से जब जन्म लेती है तो महिला जो है किसका शिकार हो जाती है, भ्रूण हत्या का। उसे पेट में ही जिस माँ को जन्म देना चाहिए वह माँ उसे, तो हम यह चर्चा कर रहे हैं कि जीवन चक्र, कन्या जीवन चक्र अर्थात महिला या बच्ची पेट में आई नहीं कि उसके दुर्दशा के चक्र की शुरुआत हो जाती है। जिस माँ बाप को भगवान माना जाता है, जिस माँ बाप को जन्म देने वाला माना जाता है, वही माँ बाप उसके लिए शत्रु बन जाते हैं और उसकी भ्रूण में ही हत्या कर दी जाती है। उसके पश्चात दूसरा चरण आता है, जन्म लिया, वह धरती पर आ गई। धरती पर आते ही यह बालिका है, इसलिए इसे कम सुविधाएं दी जानी चाहिए। उस, इस कारण से वह कुपोषण का शिकार होती है, शिक्षा नहीं मिल पाती है। और फिर अगला चरण किशोरावस्था में आता है। किशोरावस्था में यौन हिंसा का शिकार होती है। तमाम आंकड़े बताते हैं कि हर सेकंड में कोई ना कोई एक बलात्कार की घटना घटित होती है और यह कितना भयावह और निर्मम तथ्य है, यह मानव सभ्यता के लिए कितना बड़ा प्रश्न चिन्ह है कि अभी भी हम इस अमानवीय हिंसा में पशुओं से भी गैर गुजरे हैं। यह बलात्कार शब्द पशुओं में नहीं आता और हम अपने आप को पशुओं से आगे होने का दावा करते हैं।
पशुओं से श्रेष्ठ होने का दावा करते हैं। फिर उसके पश्चात आता है जब वो बड़ी होती है युवावस्था में, तो रोजगार रोजगार के क्षेत्र में, वैवाहिक क्षेत्र में, भिन्न भिन्न क्षेत्रों में उसको इसका सामना करना पड़ता है और उसके पश्चात वृद्धावस्था की स्थिति में परित्याग का शिकार हो जाती है। तो इस प्रकार से उसका जो जीवन चक्र है, यह जीवन चक्र भी असमानता के दायरे से गुजरता है। आप इस जीवन चक्र को अमर्त्य सेन के जो सात डायमेंशंस हैं उनसे जोड़ सकते हैं। अब हमने इस पर चर्चा कर ली कि वस्तुतः महिलाओं के कमजोरी के क्षेत्र कौन-कौन से हैं और किस प्रकार से हैं। अब इस पर चर्चा करने के पश्चात आप चाहें तो इस बिंदु को, चूँकि निबंध का बिंदु है, इसे मैथिली शरण गुप्त की कविता से सपोर्ट कर सकते हैं। अबला जीवन हाय तुम्हारी यही कहानी, आँखों में आंचल में है दूध और आँखों में पानी। अबला जीवन हाय तुम्हारी यही कहानी, आंचल में है दूध और आँखों में पानी। यह बताता है अबला शब्द, अबला शब्द बताता है जो हम जिस जो हमारा विषय है, जो हमारा टॉपिक है, वह टॉपिक है सशक्तिकरण का। अबला अर्थात निर्बल, महिलाएँ निर्बल हैं और उस निर्बलता के परिणाम स्वरूप उनको क्या भोगना पड़ता है, संपूर्ण महिला की यही कहानी है। और उसको क्या भोगना पड़ता है, आंचल में है दूध, एक ममता लिए फिरती है, और दूसरा आँखों में पानी, और उसके आँखों में पानी अर्थात निरंतर उसको रोना पड़ता है। रघुवीर सहाय ने बहुत ही व्यंग्यात्मक लहजे में कहा है कि पढ़िए गीता बनिए सीता, किसी मूर्ख की बन परिणीता, घर बसाइए खाना बनाइए, थाली भर भात पकाइए। ढेर लंबी कविता है। पढ़िए गीता बनिए सीता, किसी मूर्ख की बन परिणीता, थाली भर भात पकाइए। अर्थात आप योग्य हैं, फिर भी आपको अंततः जो महिलाओं से संबंधित क्षेत्र निर्धारित कर दिए गए हैं केवल उसी में सिमट करके रह जाना है। आपकी सारी की सारी शिक्षाएँ उसी पर सीमित हो जाती हैं। ये दो तीन कविताएँ हैं जिनके द्वारा आप अपने निबंध को मजबूत कर सकते हैं, अपने निबंध को वजनदार बना सकते हैं, उसमें लय और प्रवाह ला सकते हैं। अब यह हो गया। उसके पश्चात अब हम आना है, केवल हमें निगेटिव बातें नहीं करनी है, हमें ये भी देखना है कि क्या वास्तव में इसके लिए कोई कार्य नहीं किया जा रहा है। तो इसके लिए कार्य किया जा रहा है। सशक्तिकरण के क्षेत्र में भिन्न भिन्न सशक्तिकरण के क्षेत्र हैं। हम सशक्तिकरण के क्षेत्र के पहले हम भारतीय परंपरा में, भारतीय संस्कृति में जो तीन मत हैं आप जानते हैं, वैष्णव मत है, शैव मत है और शाक्त मत। शाक्त मत सीधे सीधे शक्ति से संबंधित है। और आप सोचिए कि हमारे यहाँ पूरा नौ दुर्गा का पर्व चलता है और जिसमें जो उपासना की जाती है, कहा जाता है या देवी सर्वभूतेषु शक्ति रूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः। तो वह देवी किसके रूप में स्थित है? शक्ति के रूप में स्थित है। उसी जो शक्ति के रूप में स्थित है, यह भी कॉन्ट्राडिक्टरी है कि उस वह अशक्त है, उसे हमें सशक्त करना है। तो अब क्षेत्र क्या है, सशक्तिकरण के क्षेत्र क्या हैं, इसमें कुछ आपको नया नहीं करना है। जिन जिन क्षेत्रों में महिलाओं की कमजोरियां हैं, जिन जिन क्षेत्रों में उनके पास साधन सुविधाएं संपन्नता नहीं उपलब्ध है, उन्हीं उन्हीं क्षेत्रों को हमको मजबूत करना है। मृत्यु संख्या है, अगर उनकी डेथ रेशियो अधिक है तो हमें स्वास्थ्य के द्वारा, सामाजिक भिन्न भिन्न प्रकार की योजनाओं के द्वारा उनको सही करना होगा। यही बात सेक्स रेशियो में है, आधारभूत सुविधाओं में है। जितने भी हमने सात क्षेत्रों की चर्चा की है, इन सात क्षेत्रों को आपको भिन्न भिन्न तथ्यों के द्वारा इसको स्पष्ट कर देना है। अब किस प्रकार से यह सशक्तिकरण की प्रक्रिया शुरू हुई, सशक्तिकरण टर्म कैसे आया? सबसे पहले अगर हम सत्तर सत्तर के दशक में देखें तो सत्तर के दशक में जो महिलाओं के कल्याण से संबंधित योजनाएं चलाई गई, महिलाओं के उद्धार से संबंधित योजनाएं चलाई गई, ये कहा गया कि वस्तुतः इन इन क्षेत्रों में यह कमज़ोर हैं, इन इन क्षेत्रों में इनके साथ ज़्यादती हो रही है, तो इनका कल्याण किया जाना चाहिए। तो उस समय जो सत्तर के दशक की योजनाएं थी वह कल्याणपरक थी। उसके पश्चात केवल कल्याण से ही काम नहीं होने वाला है। कोई भिखारी है तो हम उसको पैसा दे दें और कह दें ठीक है हम भिक्षावृत्ति के लिए काम कर रहे हैं, हमें उसका डेवलपमेंट करना होगा, वास्तविक विकास करना होगा। तो फिर हमारी जो दूसरी प्रक्रिया शुरू हुई अस्सी के दशक में, वह विकास की प्रक्रिया शुरू हुई, जिसमें ध्यान दिया गया ये सारी चीज़ें, आधारभूत सुविधाएं दी जाएं, अवसरों को उपलब्ध कराया जाए, जो व्यावसायिक असमानता उसको दूर किया जाए, स्वामित्व दिया जाए। स्वामित्व देने का मतलब आप देखिए अभी सुप्रीम कोर्ट का हालिया डिसीजन आया है, रिसेंट डिसीजन आया है, निर्णय आया है, जिसमें बच्ची को भी माँ बाप की संपत्ति में पूरा का पूरा अधिकार दिया गया है। बच्ची भी संपत्ति की स्वामिनी है। उसके पश्चात फिर नब्बे का दशक आया। नब्बे का दशक महिला सशक्तिकरण का दशक है। भारत में 2001 को महिला सशक्तिकरण वर्ष के रूप में मनाया गया। और केवल ये भारत की बात नहीं है, आपको इस सशक्तिकरण को तीन तथ्यों के द्वारा पुष्ट करना होगा। योजनाओं के द्वारा कौन-कौन सी योजनाएं चलाई चलाई जा रही हैं, समुज्ज्वला योजना है, जननी सुरक्षा योजना है, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना है। ये जितनी भी योजनाएं आपके दिमाग में हैं उन योजनाओं को संक्षेप में उल्लेख कर देना है। दूसरा, आयोग, कमीशन, आप जानते हैं कि राष्ट्रीय महिला आयोग बना है, राज्य स्तरों पर राज्य महिला आयोग बने हैं। उसके बाद संस्थाएं, कौन-कौन सी संस्थाएं हैं, राष्ट्रीय संस्थाएं, अंतर्राष्ट्रीय संस्थाएं, जैसे अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर संयुक्त राष्ट्र संघ की संस्था है UN women, UN means United Nations women. तो ये जो संस्थाएं हैं ये किस प्रकार से काम कर रही हैं। उसके पश्चात पूरे विश्व का विकास हो, इसके लिए संयुक्त राष्ट्र संघ द्वारा, संयुक्त राष्ट्र संघ के संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम द्वारा लक्ष्य घोषित किया गया है S D G goal, sustainable development goal 2030। बहुत सुंदर पंक्ति है इसकी कि हम जब विकास की यात्रा पर निकले हैं तो हमें देखना पड़ेगा कि हमारे ग्रह का कोई भी प्राणी इस यात्रा में पीछे न छूटे। No one of this planet remain back, वह पीछे न छूटने पाए। तो जब कोई न छूटने पाए तो महिला क्यों पीछे छूटे? महिला भी तो इसी ग्रह की प्राणी है, महिला भी तो इसी ग्रह का अंग है। तो उसके लिए एस डी जी लक्ष्य फाइव, जो एस डी जी लक्ष्य, जो उसमें सत्रह लक्ष्य हैं, उसमें जो पांचवा लक्ष्य है वह सीधे-सीधे लैंगिक न्याय से जुड़ा हुआ है, लिंग समानता से जुड़ा हुआ है। संस्थाओं के स्तर पर भी जो हमारी संवैधानिक संस्था है, आप देखें कि सम, उसमें समान राइट ऑफ इक्वलिटी है, समानता का अधिकार है, स्वतंत्रता का अधिकार है। आ, हमने अभी चर्चा की थी कि समान वेतन के लिए समान वेतन का अधिकार है, और इसके साथ-साथ भिन्न-भिन्न प्रकार के कानून भी बनाए गए। घरेलू हिंसा अधिनियम आया 2005 का, उसके बाद विशाखा गाइडलाइंस आई जिसमें अवसरों की उपलब्धता, कार्यस्थल पर उन्हें यौन हिंसा का शिकार ना होना पड़े, उनके लिए उचित अवसर मिले, इस प्रकार के ढेर सारे प्रयास किए जा रहे हैं। तो इन योजनाओं के द्वारा, कमीशन के द्वारा, इंस्टीट्यूशन के द्वारा और जो राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय घटनाएं, जैसे आप दिवस को ले सकते हैं, राष्ट्रीय बालिका दिवस है, अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस है 8 मार्च, इसका उल्लेख कर सकते हैं कि ये ढेर सारी आयाम हैं। There are so much dimension by which women empowerment is going on, वह यह प्रक्रिया चल रही है। अब इसके पश्चात हमें यह देखना है कि क्या हम इस क्षेत्र में सफल हो पाए हैं। अब हमारे निबंध का अगला भाग है इवैल्यूएटिव पोर्शन, मूल्यात्मक पक्ष। तो मूल्यात्मक पक्ष में हमें बताना पड़ेगा कि यद्यपि हम यहाँ पे आगे बढ़े हैं, लेकिन अभी भी चाहे वह राजनीति का क्षेत्र हो, चाहे समाज का क्षेत्र हो, चाहे धर्म का क्षेत्र हो, चाहे अर्थव्यवस्था का क्षेत्र हो, चाहे संस्कृति का क्षेत्र हो, हम अभी वहाँ तक नहीं पहुँच पाए हैं। आप भिन्न भिन्न रिलेवेंट एग्जाम्पल्स के द्वारा इसको उद्धृत कर सकते हैं। जैसे राजनीति में भागीदारी, अभी भी वैश्विक स्तर पर जो महिलाओं की भागीदारी है सोलह प्रतिशत से अधिक नहीं है। भारत में देख लीजिए कि यहाँ पर जो संसद में महिलाओं की भागीदारी है वह बमुश्किल 11 परसेंट, दस परसेंट, सात परसेंट इस प्रकार से रहती है। तो राजनीति में भागीदारी, भागीदारी की दृष्टि देख लीजिए, फिर कार्यों में भागीदारी है, जो व्यवसायिक भागीदारी है 22 परसेंट से अधिक नहीं रहती और लगातार घटती जा रही है। तो अर्थव्यवस्था का क्षेत्र हो गया, राजनीति का क्षेत्र हो गया, समाज का क्षेत्र हो गया। समाज के क्षेत्र में देखिए कि अभी भी निर्भया जैसी घटनाएं घटित हो रही हैं, चाहे वो हाथरस की घटना हो, चाहे बुलंदशहर की घटना हो, चाहे अभी केरल में एक जो डॉक्टर है वो, वो उसके साथ बीभत्स घटना हो, इस प्रकार की घटनाएं लगातार घट रही हैं। सिनेमा के क्षेत्र में, विज्ञापन के क्षेत्र में वह एक सेक्स सिंबल के रूप में प्रयोग की जा रही है। पॉर्न साइट्स का पूरा बढ़ता हुआ बाजार है, जिसमें सीधे-सीधे जो एक बहुत पुराना गाना था कि तू चीज़ बड़ी है मस्त मस्त, तो महिलाओं को चीज़ माना जा रहा है, उन्हें व्यक्ति नहीं माना जा रहा है। और यह हमारी विडंबना, यह हमारी मानसिकता अभी भी बनी हुई है। हमें अपनी इस मानसिकता से उभरना पड़ेगा। हमें यह देखना पड़ेगा कि वस्तुतः जो नारी है, कितना अच्छा कहा गया है कि एक नहीं दो दो मात्राएं नर से नारी भारी। सिंबॉलिक रूप में भी देखें तो एक नहीं दो दो मात्राएं, और वास्तविकता भी है कि जो त्याग, जो बलिदान, जो शौर्य नारी में है वह अन्य, वह पुरुष में हो ही नहीं सकता। आप देखिए जो जैविक संरचना है, पुरुष में एक्स वाई क्रोमोसोम होता है, महिलाओं में एक्स एक्स क्रोमोसोम होता है। एक्स एक्स क्या बताता है? समानता का भाव बताता है। एक्स एक्स संतुलन का भाव बताता है, बैलेंस का भाव बताता है। जो बैलेंस महिलाओं में है वह जैविक रूप से पुरुषों में नहीं हो सकता है, इसलिए नारी को भारी कहा गया है। और फिर भी इसके जो भिन्न भिन्न आयाम हैं, अभी भी जो तीन क्षेत्र हैं, ये कहा जाता है कि जो महिला सशक्तिकरण की स्थिति है, महिला सशक्तिकरण अपने लक्ष्यों में नहीं काम, कामयाब हो पा रहा है, उसके तीन शब्द हैं, पितृसत्तात्मक, पितृवंशात्मक और पितृस्थानीय। पितृसत्तात्मक का मतलब होता है पुरुष की, पितृ की, अर्थात पिता की सत्ता है, माता की सत्ता नहीं है। पितृवंशात्मक हम कहते हैं कि जो कन्या भ्रूण हत्या, इसके पीछे एक बहुत बड़ा कारण है कि हमारा जो वंश है वो पुत्र से चलेगा, बेटी से नहीं चलेगा। ये पितृवंशात्मक हो गया। पितृस्थानी, महिला ही ब्याह करके पुरुष के घर आएगी, पुरुष महिला के घर नहीं जाएगा, यह पितृस्थानीय है। और ये तीनों की तीनों परंपराएं, तीनों के तीनों ब्रूट फैक्ट्स पूरी तरह से अभी भी कायम हैं। तो हमें इन सब क्षेत्रों से आगे बढ़ना पड़ेगा, तभी जो हमारा लक्ष्य है, हमारे सरकार का लक्ष्य है, सबका साथ सबका विकास, ये कहा जाता है। इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन की रिपोर्ट है, डब्ल्यूटीओ की रिपोर्ट है, आईएमएफ की रिपोर्ट है कि अगर भारत कार्यबल में महिलाओं महिलाओं की भागीदारी को सुनिश्चित कर दे तो भारत जिस दिन यह सुनिश्चित हो जाएगा उसी दिन भारत विकसित देश हो जाएगा, अर्थव्यवस्था के दृष्टि से सिरमौर हो जाएगा। और न केवल यह भारत के संदर्भ में बल्कि पूरे विश्व के संदर्भ में लागू होती है। महिला और पुरुष दोनों एक दूसरे के आयाम हैं, विकास के आयाम हैं। इसी संदर्भ में आप डॉक्टर अंबेडकर के कथन को उद्धृत कर सकते हैं कि अगर आप किसी कम्युनिटी के डेवलपमेंट को मापना चाहते हैं तो आप यह देखिए कि उसमें महिलाओं की भागीदारी कितनी है। If you want to know what is the development of any community, then you have to look at what is the what is what is the what what portion is there of women. महिलाओं का वहाँ पर रेशियो क्या है, महिलाओं के वहाँ पर भागीदारी कितनी है। उसके पश्चात नेपोलियन कहते थे, कहता था कि give me good mother, I will give you good nation. तुम मुझे अच्छा अच्छी माता दो, मैं तुम्हें अच्छा राष्ट्र दूंगा। अर्थात राष्ट्र निर्माण में महिलाओं की महत्वपूर्ण भूमिका है। उसके पश्चात आप देखिए कि ऋग हम हमारी जो परंपरा है वह भी, भी कभी भी शुरुआती स्तर पर महिला शोषक नहीं रही है। वाग्देवी सूक्त है, आप देखिए गार्गी, अपाला, घोषा, ढेर सारी महिलाएं रही हैं। उसके बाद फिर मध्यकाल में आप ढेर तमाम नाम ले सकते हैं उस जिसमें रजिया का है, रजिया सुल्तान है, जिसने कि जब उसको मौका मिला तो अच्छी तरह से उसने शासन किया। बाद में रानी लक्ष्मीबाई को आप देखते हैं कितना कि क्या कहा जाता है कि विभिन्न मर्दों में, उसने कहा था संभवतः ह्यूरोज ने कि विभिन्न मर्दों में है ही एकमात्र मर्द थी। खूब लड़ी मर्दानी वह तो झांसी वाली रानी थी, बुंदेले हर बोलों के मुँह हमने सुनी कहानी थी। तो यह क्या बताती है कि वो भी मर्दानी का अभिप्राय है, मर्दों की तरह महिला भी अपने कार्य को अंजाम दे सकती है, उसे अवसर मिलना चाहिए। तो इस रूप में हमें अगर सशक्त राष्ट्र बनाना है, सशक्त समुदाय बनाना है, सशक्त परिवार बनाना है, तो साथ में महिला को लेकर के चलना पड़ेगा। अभी हम चर्चा कर रहे थे वाग्देवी सूक्त। वाग्देवी सूक्त में कितना प्राचीन ग्रंथ है ऋग्वेद, वहाँ पर भी कहा गया है, वाग्देवी कहती हैं कि जो शिव की शक्ति है उसका आधार मैं ही हूँ। अहम रुद्राय धनुरातनोमि, मैं रुद्र के धनुष को तानने का काम, बचाने का काम मैं ही करती हूँ, मैं उसको आगे बढ़ाने का काम करती हूँ। सिंधु घाटी सभ्यता में मातृदेवी की उपासना की बात आती है। उसके पश्चात भिन्न भिन्न हमारे जो क्षेत्र हैं, सबसे सटीक जो उदाहरण है हमारी परंपरा में है अर्धनारीश्वर का। अर्धनारीश्वर यह बताता है कि वस्तुतः नारी और पुरुष दोनों एक दूसरे से मिले हुए हैं। कालिदास ने रघुवंशम में बहुत अच्छा इसका वर्णन किया है कि शब्द और अर्थ के भांति मिले हुए भगवान शंकर की मैं उपासना करता हूँ। इसको अगर सरल शब्दों में कहें कि तुम शब्द मैं अर्थ, तेरे बिना मैं व्यर्थ, मेरे बिना तू व्यर्थ। तुम शब्द मैं अर्थ, तेरे बिना मैं व्यर्थ, मेरे बिना तू व्यर्थ। और इस रूप में हमें इसको आगे बढ़ते हुए अंत में जो हमारा समापन होना चाहिए, उपसंहार में आप इस प्रकार से बात कर सकते हैं। कोमल है कमज़ोर नहीं, कोमल है कमज़ोर नहीं, शक्ति का नाम ही नारी है, सबको जीवन देने वाली मौत भी तुमसे हारी है। मौत भी तुमसे हारी का अभिप्राय क्या है? आप सावित्री और सत्यवान की कहानी याद करिए। सावित्री ही अपने रुग्ण पति को बचाती है, यमराज से छीन लाती है। तो यहाँ पर मौत भी तुमसे हारी है, उसी का संकेत है। और अंत में जो हमारा राष्ट्रीय गीत है, राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम के रूप, रूप में है, वंदे पितरम के रूप में नहीं है। यह भी ध्वनित करता है महिला सशक्तिकरण को। अगर आपको लगता है कि हम महिला सशक्तिकरण के निबंध को ठीक से समझा पाए हैं सरल शब्दों में, व्यवहारिक उदाहरणों द्वारा, तो अन्य प्रतियोगियों तक भी इसको पहुंचाएं। आपका बहुत बहुत आभार लाइक और सब्सक्राइब के द्वारा।